जय श्री राधे कृष्णा साथियों, मैं भी कृष्णा Gyan Sahara चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखद जीवन की मंगल कामना करती हूँ। आपके और अपने इष्ट को कोटि कोटि नमन करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। बोलो साचे दरबार की जय, माई मेरी सच्ची जोता वाली माता, तेरी सदा ही जय हो। ऊँचे ऊँचे पहाड़ों वाली माता, तेरी जय जयकार और जयकारे वाले नु मिठिया मुरादा। बोलो साचे दरबार की जय, महामाई के पावन नवरात्रे। और बात कर लेते हैं आज अष्टमी नवमी कन्या पूजन में हम क्या ऐसी चीज दें कि हमारा भाग्य पलट जाए। मात्र एक काजल की डिब्बी का उपाय बताऊँगी आज। और कन्या पूजन में आपको बच्चों को जो कन्याएँ आएँगी उनको कैसे बुलाएँ, उनकी कन्या का पूजन कैसे करें, क्या उनको दें और क्या भूल कर भी ना दें, समस्त जानकारी एक ही वीडियो में लेकर आई हूँ। इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिएगा और समझिएगा, और हो सकता है अगर आपको लगे तो उसे सेव भी कर लीजिएगा, जिससे कि आप यथाशक्ति यथासंभव कार्य को कर सके। आज की वीडियो में यही जानकारी लेकर मैं आपके बीच में, चलिए झटपट वीडियो प्रारंभ कर लेते हैं। उससे पहले चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मैं बात कर रही हूँ कन्या पूजन की अष्टमी और नवमी। देखिए, मैं महामाई के जब पावन नवरात्रे होते हैं उनका समापन कन्या पूजन के साथ किया जाता है। आपने पूरे व्रत रखे हो तो भी, आपने पूरे व्रत नहीं रखे हो तो भी, आपने चौकी लगाई हो तो भी, नहीं लगाई हो तो भी, और आपने कलश स्थापना की हो तो भी और नहीं की हो तो भी कन्या पूजन जरूर से जरूर कर लेना चाहिए। अष्टमी और नवमी यानी 16 अप्रैल और 17 अप्रैल, दो दिन में है। 17 अप्रैल में नवमी तिथि उदय तिथि में है, इसलिए 17 अप्रैल को ही आप नवमी पूजेंगे, 16 को नहीं, 16 को अष्टमी है और 16 तारीख की दोपहर बाद नवमी आएगी और जो कि 17 तारीख में दोपहर बाद ही रहने वाली है। तो अब अब बात मैं कर लेती हूँ। सबसे पहले कन्या पूजन में आप कन्याओं को कैसे बुलाएँ, कैसे उनका पूजन करें, क्या उनको मुख्य चीज दें और क्या एक काजल की डिब्बी, बात यही चल रही है। तो कन्या पूजन के पहले दिन ही आप संभवतः 8 साल तक की कन्याओं को आमंत्रित करिए, जो आपको मिल जाती है, एक लांगुर उनके साथ जरूर आमंत्रित करिए। ये अलग से एक वीडियो दे दूँगी कि कन्या न मिले तो हम क्या करें, या आप कहीं ऐसी जगह रहते हैं जहाँ कोई बच्चे आपके घरों में एक दूसरे घरों में जाने की प्रथा नहीं है, तो आपका कन्या पूजन कैसे हो, नवरात्रि कैसे पूर्ण, अलग से वीडियो दूँगी। अभी सिर्फ इतना कि जब कन्याओं को आपने आमंत्रित कर लिया, कन्याएँ आए तो आपके घर के अंदर बिल्कुल साफ सुथरा वातावरण हो, सुगंधित वातावरण हो। प्रातःकालीन घर के मुख्य द्वार पर जल छिड़क कर दोनों ओर स्वास्तिक बना दीजिएगा, बिल्कुल साफ सुथरा कर लीजिएगा और संभव हो तो एक रंगोली बना लीजिएगा, चाहे फूलों से ही बनाइएगा। कन्याओं को आपने आमंत्रित कर लिया, कन्या आ गई, बहुत अच्छे साफ सुथरे स्थान पर उन्हें बिठाइएगा, उनके चरण स्पर्श कीजिएगा, चरण धोइएगा, मेरा मतलब थोड़ा सा जल उसमें गंगा जल मिलाकर, अगर कोई बहुत ज्यादा आर्थिक समस्या है तो उसमें थोड़ा सा कच्चा दूध भी आप डाल सकते हैं।
ठीक है, ये हो गया कन्याओं का पैर पूजन। आपने पैर पूज दिए, उसके बाद मस्तक पे तिलक करा, आपने हाथों में मौली बांधी उनके, उसके बाद आपने उनको भोजन दिया, जो भी आपके घर में बना है। देखिए मैं इस बारे में विषय यही वाली वीडियो में बता देती हूँ क्या देना है और क्या नहीं देना। देखिए बाहर की चीज़ों का आजकल बहुत ट्रेंड है, लेकिन कोशिश ये करिए आप बाहर की चीज़ें नहीं दीजिए। अब माता रानी के मंदिर में आपने घर में पूरे नौ दिन पूजा की है, तो माता रानी के मंदिर में आप कुरकुरे और फिर फ्रूटी, फिर वो डिब्बा बंद चीजें, तो बोतल बंद चीजें तो नहीं देंगे ना, नहीं देनी चाहिए। और ये कन्या माता स्वरूप ही तो है, कोई आप बच्चों को नहीं खिला रहे हो, आप कन्याओं को खिला रहे हो, आप माता रानी को खिला रहे हो। ये सोचकर आप भोजन तैयार करिएगा, सात्विक भोजन करिएगा। मुख्य जो भोग और प्रसाद है अष्टमी नवमी का, वो चना हलवा और पूरी है, उसके साथ साथ नारियल। नारियल का के भोग के प्रसाद के बारे में भी अभी यहाँ पर चर्चा करूंगी कि नारियल कब और कैसे हटाएं, ये भी इसी वीडियो में बता दूंगी मैं। तो हमने ये काम किया, उनको खूब प्रेम से हमने खिलाया, ठीक है, खूब प्रेम से खिलाई। छोटे छोटे बच्चों को अपने हाथों से खिलाया। अगर आपने चुन्नियां लाई हुई हैं तो चुन्नियां उनको जरूर से जरूर आ दीजिए। अगर किसी व्यक्ति के, के बच्चों के विवाह में दिक्कत आ रही है, लड़के या लड़की का विवाह नहीं हो पा रहा है, तो कन्याओं के हाथों पर, यहाँ से तो बच्चे खाते हैं, देखिए हमें सुविधा भी देखनी है, तो यहाँ पर मेहंदी जरूर लगा लीजिए। कन्याओं को मेहंदी लगाइए, सुहाग का सामान चाहे बिंदी दे दीजिए, थोड़े थोड़े सुंदर सुंदर कड़े दे दीजिए, कुछ हेयर पिन्स दे दीजिए, मतलब हेयर एसेसरीज दे दीजिए। मतलब कहने का यह है कि आप श्रृंगार का सामान अगर कन्याओं को देती हैं तो आपके विवाह के जो मार्ग हैं वो जल्दी बनते हैं, यानी विवाह की बात बननी प्रारंभ हो जाती है। और वैवाहिक जीवन में अगर कहीं मतभेद है, कष्ट है, परेशानी है, तो प्रेम प्रगाढ़ होता है, पति की आयु लंबी होती है, इसलिए श्रृंगार का सामान भी दिया जाता है। ये देने के पश्चात अब बात ये कर लूं कि एक क्या चमत्कारी चीज आपको देनी है हर बच्चे को। देखिए दिया तो जाता ही है कुछ कुछ, कोशिश ये करिए कि जब भोजन कराएं तो वो आप प्लास्टिक के बर्तन में ना कराएं, पीतल की ले लें, स्टील की ले लें, नहीं तो पत्तल ले लें। आप प्लास्टिक का कोई सामान लाए हैं उनके लिए, लंच बॉक्स लाए हैं तो या तो पेंसिल बॉक्स लाए हैं या तो वाटर बोतल लाए हैं, आप उनको वो अलग से दीजिए। उसके अंदर भोजन खिलाइए मत अपने घर में, वो अपने घर जाकर कुछ भी करें, लेकिन आप जो भोजन कराएं वो फिर यानी तो सादे बहुत अच्छे तरह के डिस्पोजेबल आते हैं, उनमें आप खिला सकते हो। खिलाने के पश्चात आप बात बारी आती है दक्षिणा देने की। तो आपको क्या करना है, या तो गुलाबी या तो लाल रंग के रुमाल लेने हैं। जितनी आपके कन्या घर में कन्या आए, सात आए, नौ आए, गुलाबी रंग के रुमाल लेना और या लाल रंग का रुमाल लेना, ठीक है। अभी पहले से वीडियो आपको मिल जाएगी, तो कोशिश करना कि बाजार से ढूंढ लाना, और अगर नहीं बाजार से मिलते हैं तो लाल रंग के या गुलाबी रंग के पर्स ले आना। छोटे छोटे पर्स मिलते हैं, एक जैसे ना मिले तो कुछ लाल कुछ गुलाबी ले आना। कहने का मतलब यह है कि कलर वो होना चाहिए जो मैं बता रही हूँ।
उसके अंदर एक जो लौंग का जोड़ा जो आपको देना है, खास चीजें ध्यान से समझिए। एक लौंग का जोड़ा, एक बताशा, ठीक है, एक लौंग का उसमें जोड़ा रखना है, एक उसके अंदर बताशा रखना है। आपको उसके अंदर मीठा पान, छोटा सा मीठा पान बच्चों को गुलकंद लगा के खिला दीजिए। कोई बच्चे आपको लगता है कि नहीं खाएँगे तो पान की टॉफी, ठीक है, जो भी है मेहंदी उनको लगा दी। फिर अब एक महा उपाय काजल की डिब्बी का जो बता रही हूँ वो आपको इसी रुमाल में ही रखना है। सभी कन्याओं के लिए इस रुमाल में जो सामान रखें उसमें काजल के डिब्बे रखें। चूंकि आप बिंदी भी रखोगे, चूंकि आप मेहंदी रखोगे, चूंकि आप चूड़ी बच्चों को पहना रहे हो या चुन्नी पहना रहे हो, तो ये सब चीजें श्रृंगार के सामान में शामिल होती है, इसलिए काजल की डिब्बी देने से कोई दिक्कत नहीं है। काजल की डिब्बी सारे कन्याओं को देना, एक काजल की डिब्बी एक्स्ट्रा लाना। उस काजल की डिब्बी से कन्याओं के ना यहाँ पर हल्का हल्का टीका लगा देना, जैसे नजर उतारने के लिए बच्चे के यहाँ लगाते हैं तो कान के पीछे लगाते हैं तो यहाँ लगाते हैं, ठीक है, उनके काजल का छोटा छोटा सा यहाँ पर टीका लगा देना। मैं आपको क्या ही बोलूं, ये आपके जीवन की सारी कालिक को दूर करेगा, आपके घर के लोगों की, घर की, व्यापार की, नौकरी की, आपकी खूबसूरती की, आपकी काबिलियत की, सबकी नजर दूर करेगा। आपके घर से लड़ाई झगड़े कलेश सब दूर हो जाएंगे इस काजल के साथ साथ। यानी कि एक तरह से आपने माता रानी की नजर उतारी। जब आपने माता रानी को तैयार कर दिया, कन्याओं को तैयार कर दिया, उन्हें भोजन करा दिया, तो नजर उतारी आपने उनकी, और नजर उतारने के लिए टीका लगाया। वो काजल की डिब्बी जो आपके हाथ में है, बहुत धीरे से बता रही हूँ, देखिए ध्यान से समझिएगा। जो काजल की डिब्बी आपके हाथ में है, जो काजल की डिब्बी आपने रुमाल में बांधी, उसके साथ आपने दक्षिणा रखी। मैंने बताया आपको बताशा, मैंने बताया आपको एक लौंग का जोड़ा, मैंने आपको बताया पान या पान से पान या पान की टॉफी, मैंने आपको बताया हेयर एसेसरीज, मैंने आपको बताया छोटा सा बिंदी का पत्ता, मैंने आपको बताया चूड़ियां या मेहंदी, कुछ भी श्रृंगार का ऐसा सामान, और उसके अंदर रख दीजिएगा काजल की डिब्बी, और उसके अंदर रख लीजिएगा दक्षिणा। जो भी दक्षिणा रखें उसे बढ़ा के रखते हैं, यानी उसमें एक रुपये एक्स्ट्रा लगाते हैं, जैसे ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन, एक सौ एक, ऐसे दस, बीस, पचास नहीं, ठीक है। तो वो आपने बांध दिया और वो आप कन्याओं को सेपरेट भेंट करेंगे और उनको काजल की टिक्की लग, टीका लगाएंगे, जो काजल की डिब्बी आपके अपने हाथ में है, समझ रहे हैं। जब काजल की अपने हाथ की डिब्बी से आप सबको टीका लगा लेंगे तो फिर उसी से आप अपने माथे पे, नहीं तो अपने कान के पीछे, आप बड़े हैं, आप अपने कान के पीछे यहाँ पर लगा लीजिएगा, अपने बच्चों को लगा दीजिएगा। वो काजल की डिब्बी संभाल कर रखिएगा। जब भी आपका बच्चा किसी कार्य के लिए बाहर जाए, जब भी आपका बच्चा, तो आपको यहाँ पर लगा दीजिएगा बालों के अंदर जरा सा, ठीक है। बच्चे के सिर पर हाथ फिराते हैं ना, बच्चे को पता भी नहीं चलेगा आपने लिया, यहाँ पर लगा दिया। ना तो बच्चों को नजर लगेगी, ना बच्चों को टोक लगेगी, ना बच्चों को हाय लगेगी, ना बच्चों को बद्दुआ लगेगी, ना बच्चों के कार्यों में कोई रुकावट आएगी।
वो डिब्बी आपकी अगले नवरात्रों तक चली ही चल जाएगी। इतनी छोटी छोटी भी डिब्बी आती है काजल की, लेकिन उनमें बहुत सारा काजल होता है, क्योंकि लगता तो बहुत जरा सा है ना, इतना सा लगता है। तो वो आपके अगले नवरात्रों तक चलेगी। जब अगले नवरात्रों तक चले वो काजल की डिब्बी और नवरात्रे पुनः आ जाए तो उस काजल की डिब्बी को किसी वृक्ष के नीचे रख देना, फिर हम नया करेंगे। समझ आ गई? तो ये मैंने आपको बताया विशेष रूप से काजल की डिब्बी का एक महोपाय जो आपके घर से सारी नेगेटिविटी, सारी दुख, सारी परेशानियाँ, सारी दरिद्रता दूर कर देगी। तो इस तरह से कन्या पूजन करना, कन्याओं के चरण स्पर्श करना, दोनों हाथों से चरण स्पर्श कर कर नतमस्तक हो जाना, हे माई पूरे नवरात्रों में मुझसे जो गलती हुई है उसे क्षमा करना और मेरे इस भोग को स्वीकार करना, मेरे नवरात्रों के पूजन को, व्रत को, पूजा को, पाठ को स्वीकार करना। ऐसी आपको प्रार्थना करनी चाहिए पैर छूने। कोई हबड़ा तबड़ी और जल्दबाजी में कन्याओं को नहीं जिमाना चाहिए। अगर आपको ऐसा लगता है हमारी अष्टमी होगी और कन्या नहीं मिल रही है, खींचातानी हो रही है, भाग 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 के आप कार्य कर रहे हैं, तो थोड़ा सा धैर्य रखिएगा, आराम से कार्य करिएगा, लेकिन शांति से कार्य करिएगा। जितनी कन्याएँ मिले उतनों को ही जिमा लेना शांति से। मैंने बोला फास्ट फ़ूड से रिलेटेड कोई डिब्बाबंद चीजें कन्याओं को नहीं देनी है, नीले काले रंग का कोई सामान नहीं देना है, बस वो काजल के डिब्बे को छोड़कर। तो एक विशेष उपाय है। खाने के सामान जो बने वो सात्विक बनना चाहिए, भोजन का सामान नहीं बाजार से लाना है। कन्याओं को आप जितना ज्यादा श्रद्धा प्रेम से भोजन कराएँगे उतनी ही ज्यादा माँ अन्नपूर्णा आपसे प्रसन्न होंगी। अपनी किचन में बनाकर ही आप उनको भोजन कराइए। इस तरह का आपको चीजों का ध्यान रखना है। तो कन्या पूजन मैंने बता दिया, सोलह और सत्रह अष्टमी या नवमी किसी भी दिन करें। क्या कन्याओं को दें, आपकी वास्तव में किस्मत बदल जाएगी। और बहुत प्रेम के साथ करें, आदर के साथ करें और श्रद्धा के साथ करें और विश्वास के साथ करें। आप ये देखेंगे कि जो आपने लौंग और बताशा दिया है अपने पूरे नौरतों भर जिसने भोग लगाया, बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं लगाया है ये भोग स्वीकार हो जाएगा। मीठा पान देने से रिश्तों में मिठास आएगी, पान ना मिले तो पान की टॉफी देना। अगर आप कन्याओं को वस्त्र नहीं देने तो रुमाल जो है वो वस्त्र का काम करेगा, ठीक है। और इसके साथ साथ जो मैंने बताया है काजल की डिब्बी, वो तो मैं आपको बस क्या ही बोलूं। तो इस प्रकार कन्या पूजन की ढेर सारी शुभकामनाएँ। महामाई आपके घर में सदैव वास करे, आपके घर में सुख शांति वैभव सम्मान मान सब कुछ बना रहे। और ये जो उपाय बताया है काजल की डिब्बी वाला, ये जरूर कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए। आशा करती हूँ वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगी। मिलती हूँ एक और जबरदस्त वीडियो के साथ, तब तक हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपने अपनों का ख्याल कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, जितना चाहे अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में माता रानी के नाम का जयकारा लगाना बिल्कुल मत भूलिए। माता रानी आपकी मदद करे।